हेलो दोस्तों, नमस्कार। agriculture study center में आप सभी का स्वागत है। Bsc agriculture से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। आज इस वीडियो में BSc agriculture six semester post harvest management and value addition of fruit and vegetable से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न कराने जा रहे हैं, जो परीक्षा में आने की पूरी पूरी संभावना है। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थों में कितना प्रतिशत सिरका मिलाया जाता है? तो दो से तीन प्रतिशत सिरका मिलाया जाता है। हिमीकृत परीक्षण में कितना तापमान होना चाहिए? तो माइनस बत्तीस डिग्री सेल्सियस होना चाहिए तापमान। हॉपकॉर्न नामक फलों का थोक बाजार कहाँ स्थित है? तो बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। शून्य ऊर्जा शीत कक्ष की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। शीत ऊर्जा शून्य शीत कक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से फलों की फसल शीतोष्ण क्षेत्रों में उगाई जाती है? तो नींबू की उगाई जाती है। नींबू इज करेक्ट आंसर रहेगा। मसालों की रानी किसको कहा जाता है? तो इलायची को मसालों की रानी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व में पापेन की सबसे अधिक खपत करने वाला देश कौन सा है? तो विश्व में सबसे ज़्यादा पापेन का खपत करने वाला देश है वह अमेरिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस फल को फलों का राजा कहा जाता है? तो आम को फलों का राजा कहा जाता है। नेक्स्ट है, गोल्डन क्रांति किससे संबंधित है? तो गोल्डन क्रांति बागवानी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सलाद वाली फसल वह फसल होती है जो कि उपयोग की जाती है तो कच्चा खाने में उपयोग की जाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभिक भोज्य पदार्थ कहाँ बनता है? तो प्रारंभिक भोज्य पदार्थ पत्ती में बनता है। पत्ती इज करेक्ट आंसर हो जाएगा, पत्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊष्मा निर्जलीकरण के लिए फलों एवं सब्जियों की कितना तापमान होना चाहिए? तो सौ डिग्री सेल्सियस से ऊपर होना चाहिए, सौ डिग्री सेल्सियस या इससे ऊपर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूक्ष्म किण्वन प्रक्रिया के कितने प्रकार होते हैं? तो सूक्ष्म किण्वन प्रक्रिया जो होती है उसके तीन प्रकार होते हैं, मदिरा किण्वन, सिरका किण्वन, लैक्टिक अम्ल। फलों में रंग का निर्माण किस वर्णक के कारण होता है? तो एंथोसाइनिन के कारण होता है। एंथोसाइनिन इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। फलों में जो रंग का निर्माण होता है तो वह एंथोसाइनिन के कारण होता है। करौंदा किसके लिए उपयोग किया जाता है? तो हैज के लिए प्रयोग किया जाता है। हैज इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। हैज बनाने के में प्रयोग किया जाता है करौंदा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमक का प्रतिशत जो संरक्षण का कार्य करता है तो पंद्रह प्रतिशत का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगों को खराब करने में किस एंजाइम की भूमिका होती है? तो पॉलीफिनाइल ऑक्सीडेज की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की रोशनी में फलों को सुखाने को क्या कहते हैं? तो ड्राइंग कहते हैं सूर्य की रोशनी में फलों को सुखाने को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशीनों द्वारा सुखाने को क्या कहते हैं? तो डिहाइड्रेशन कहते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिब्बाबंदी हेतु सर्वाधिक उपयुक्त फल कौन सा होता है? तो डिब्बाबंदी में सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला फल जो होता है वो अनानास और लोकाट होता है, लोकाट और अनानास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंडी बनाने हेतु उपयुक्त फल कौन सा होता है? तो आंवला होता है। आंवला इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगीन पदार्थ के संरक्षण हेतु उपयुक्त संरक्षक होता है तो सोडियम बेंजोएट होता है। Sodium benzoate is correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम रूप से मोम लेपन कहलाता है तो वैक्सिंग कहलाता है। वैक्सिंग इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिप्स बनाने हेतु उपयुक्त फल कौन सा होता है? चिप्स बनाने के लिए उपयुक्त फल कौन सा होता है? तो केला होता है। केला इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइट्रिक अम्ल किस प्रकार से किस फल से प्राप्त होता है? तो साइट्रिक अम्ल नींबू से प्राप्त होता है, नींबू से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेली बनाने हेतु सर्वाधिक उपयुक्त फल कौन सा होता है? तो जेली बनाने के लिए अमरूद का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गूदेदार फल क्या बनाने हेतु सर्वाधिक उपयुक्त होता है? तो जैम बनाने के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त होता है गूदेदार फल। कार्बोनीकरण क्या होता है? तो कार्बोनीकरण क्या होता है, क्रिया किसमें की जाती है? तो पेय पदार्थों में की जाती है कार्बोनीकरण। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको किण्वन के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? तो किण्वन के द्वारा शराब को प्राप्त किया जा सकता है। शराब इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्थायी संरक्षण का तरीका नहीं होता है तो ऐसे प्लीज, ऐसे प्लीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संरक्षित पदार्थों की गुणवत्ता का नियंत्रण कौन सी संस्था करती है? तो एफ पी ओ करती है, एफ पी ओ। तो इस, इसकी स्थापना 1955 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, N I F T E M किस राज्य में स्थित है? तो यह हरियाणा राज्य में स्थित है। N I N I F T E M. Next question है, किण्वन प्रक्रिया के लिए तापमान कितना होना चाहिए? तो किण्वन प्रक्रिया के लिए 10 डिग्री सेल्सियस से ऊपर टेम्परेचर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणुओं द्वारा होने वाली किण्वन प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो जीवाणु विघटन कहते हैं। जीवाणु विघटन इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई आई वी आर का पूरा नाम क्या है? तो आई आई वी आर का पूरा नाम Indian Institute for vegetable Research होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई आई वी आर की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? तो 1999 में वाराणसी यूपी में की गई थी। वाराणसी यूपी में की गई थी। भंडारण के दौरान आलू में अंकुरण को रोकने के लिए किस रसायन का प्रयोग करते हैं? तो मैलिक हाइड्राजाइड का प्रयोग करते हैं, हाइड्रोजाइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्क्वैश बनाने हेतु उपयुक्त फल कौन सा हो? तो संतरा उपयुक्त फल होता है। फल संरक्षण एवं डिब्बाबंदी संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह लखनऊ में स्थित है। लखनऊ इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। मुरब्बा बनाने हेतु उपयुक्त सब्जी कौन सी होती है? तो ash gourd, ash gourd, ash gourd होती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्रिस्टलाइजेशन की समस्या किसमें पाई जाती है? तो जैम में पाई जाती है। जैम इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस क्रिया के द्वारा सभी सूक्ष्म जीवाणु नष्ट हो जाते हैं? तो स्टरलाइजेशन के द्वारा, स्टरलाइजेशन के द्वारा हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैम को किसके द्वारा संरक्षित करते हैं? तो जैम को किसके द्वारा संरक्षित करते हैं? तो चीनी के द्वारा संरक्षित किया जाता है जैम को। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्जलीकरण फल को जल में डुबाकर उनका पुनः अपने आकार में आने को क्या कहते हैं? तो पुनः जलयोजन कहते हैं, जलयोजन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त परिरक्षी रसायनों के नाम बताइए। तो सोडियम मेटाबाइसल्फेट और सोडियम बेंजोएट होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सब्जी प्रसंस्करण को स्थापित क्षमता एक जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को कितना था? तो ग्यारह पॉइंट जीरो आठ लाख टन था। जीरो ग्यारह जीरो ग्यारह पॉइंट जीरो आठ लाख टन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तापमान बढ़ने पर फलों का क्या होता है? तो टी एस एस घटता है, टी एस एस घटता है तापमान बढ़ने पर फलों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में पापेन का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? तो श्रीलंका है। श्रीलंका में विश्व में सबसे ज़्यादा पपेन का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलायची की झाड़ियाँ कहाँ पर हैं? तो यह केरल राज्य में हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंगूर में कौन सी शर्करा पाई जाती है? तो अंगूर में ग्लूकोज पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टार्टे टार्ट्रिक एसिड पाया जाता है, टार्ट्रिक एसिड अंगूर में। सब्जियां संपूर्ण खेती का कितने प्रतिशत स्थान लेती हैं? तो एक से दो प्रतिशत स्थान लेती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकांतरण फलन किस फसल में पाया जाता है? तो एकांतरण फलन आम में देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम की को किस मौसम में उगाया जाता है? तो आम को वर्षा ऋतु में उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्याज की वह प्रजाति जो अचार हेतु उपयुक्त होती है? तो अर्का बिंदु अचार बनाने के लिए सबसे अच्छी किस्म मानी जाती है प्याज की। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाश्चुरीकरण का तापमान औसत होता है? तो सत्तर से अस्सी डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, C F T R I कहाँ स्थित है? तो यह मैसूर कर्नाटक में स्थित है।
माइल्ड एंटीसेप्टिक होता है तो हल्दी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैनिंग के जनक कौन थे? कैनिक कैनिंग के जनक कौन थे? तो एम निकोलस एक्सपर्ट। वह एंजाइम जिससे दुर्गंध पैदा होती है तो पर ऑक्सीडेज से दुर्गंध पैदा होती है। माइकोटॉक्सिन कौन पैदा करता है? तो मोल्ड मोल्ड पैदा करता है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पर, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिरका बनाने हेतु उपयुक्त फल कौन सा होता है? तो सिरका बनाने के लिए उपयुक्त फल जामुन होता है। जामुन इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। सुखाने हेतु उपयुक्त सब्जी कौन सी है? तो सब्जी जो होती है सुखाने के लिए सबसे उपयुक्त होती है वह करेला होती है। करेला को सुखाकर भी बाद में इस्तेमाल किया जा सकता है। जेली बनाने में चीनी मिलाते हैं तो जेली बनाने में चीनी मिलाते हैं तो पैक्टिन ग्रेड के अनुसार मिलाते हैं, पैक्टिन ग्रेड के अनुसार। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मटर की डिब्बाबंदी हेतु डिब्बा प्रयोग होता है तो S R can, S R can उपयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरका में किस अम्ल की अधिकता होती है? तो एसिटिक एसिड की अम्लता होती है, एसिटिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर सॉस में मिलावट का पता लगाने हेतु किसका ज्ञान करते हैं, किसको ज्ञात करते हैं? तो लाइकोपेन को ज्ञात करते हैं टमाटर में मिलावट का पता करने के लिए, टमाटर के सॉस में पता शुद्धता का पता करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम का भंडारण तापमान करते हैं, आम का भंडारण किस तापमान पर करते हैं? तो आम का भंडारण सात से आठ डिग्री सेल्सियस पर भंडारण करते हैं आम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर केचप में संरक्षित पदार्थ प्रयोग होता है तो सोडियम बेंजोइट प्रयोग किया जाता है टमाटर का केचप बनाने के लिए। फलों को सुखाते समय डिहाइड्रेटर का तापमान कितना रखते हैं? तो छाछठ से सड़सठ डिग्री सेल्सियस रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सब्जियों को सुखाते समय डिहाइड्रेटर का तापमान कितना रखते हैं? डिहाइड्रेटर का तापमान कितना रखते हैं? तो साठ से छाछठ डिग्री टेम्परेचर रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य विज्ञान पत्रिका कहाँ से निकलती है? तो खाद्य विज्ञान की पत्रिका निकलती है वह मैसूर से निकलती है। Very important question.
वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे उनकी परीक्षा में भी मदद मिले। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।